नमस्कार, मैं ईश्वरी उर्वशा स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल Natures Gardening में। और आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी वीडियो शेयर करने वाली हूँ, जैसा कि अभी आप जान ही रहे हैं कि स्प्रिंग सीज़न जो है ख़त्म होने वाला है और इसी सीज़न में हमें अपने garden में कुछ काम है जो कर लेने चाहिए, जिसमें से एक काम है हमें नए प्लांट तैयार करना अपने garden से और वो भी कटिंग से। तो कैसे हम अपने garden से कौन से प्लांट है जिसे कटिंग करके हम नए नए प्लांट बनाएंगे, तो ये कुछ प्लांट है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। कुछ को मैं कटिंग से लगाकर भी दिखाऊंगी और कुछ का नाम भी बताऊंगी। तो आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। जैसा कि आप अभी देख ही रहे हैं, ये मेरा जो है सब्सक्राइब, कमेंट और लाइक ये ज़रूर करिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले है क्रोटॉन का पौधा। क्रोटॉन में बहुत सारी वैरायटियाँ आती हैं और बहुत सारे कलर भी आते हैं। तो पहले आप क्रोटॉन का कोई भी वैरायटी आपके पास है उसकी क्या करिए, कटिंग ले लीजिए। छोटी सी कटिंग, आप कोई सी भी एक छोटी सी कटिंग लेते हैं और उसको कट करके सिंपल सा उसके नीचे से जो पत्ते हैं उसके निकाल लीजिए और ग्रो बैग में या किसी भी आपके पास कोई भी कंटेनर है या पॉट है उसमें आप लगा लीजिए और देखेंगे कि इसका जो कटिंग है कुछ ही दिनों में सक्सेस हो जाती है। रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा मिलेगा आपको। अभी जो मौसम है बहुत अच्छा टाइम है कटिंग से ग्रो करने के लिए प्लांट के लिए। और ये आप देखिए, ये जो प्लांट मेरा जो दिख रहा है क्रोटॉन का, ये मैंने कटिंग से ग्रो किए हुए थे और बहुत बड़े हो गए हैं। नीचे भी मैंने छोटे-छोटे कट्स करके जो कटिंग करके उसको लगाए हुए थे, ऊपर मैंने पिंचिंग किया हुआ था तो नीचे मैंने उसको लगा दिया है। और दूसरा हमारा प्लांट है डम्ब केन का, ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। इसको आप या तो कटिंग से भी लगा सकते हैं, डिवाइड करके भी लगा सकते हैं। जैसे देख रहे हैं आप, नीचे में बहुत सारे बेबी प्लांट्स निकले रहते हैं, ब्रांच निकले रहते हैं और रूट भी आपको दिख रहा है। तो आप अगर नीचे से कटिंग से नहीं लगाना चाहते हैं तो आप इसको अलग से, आ, पार्ट करके, पार्टीशन करके भी लगा सकते हैं। और मैंने एक कट करके रखा हुआ है, ये देखिए। तो मैं आपको बता रही हूँ, अगर आप नीचे से भी कट करते हैं तो आपको नोट एरिया उसमें दिखना चाहिए और आसानी से भी ये प्लांट हमारा लग जाता है और बहुत अच्छे से इसमें रूट भी डेवलप हो जाती है। तो मैं आपको दिखाती हूँ, इसको आप छोटे से ग्लास में हो, किसी में भी हो, आप इसको ग्रो कर सकते हैं। मैंने जो मिट्टियाँ ली है उसमें पहले से मॉइस्चर बना हुआ है, उसमें पानी का स्प्रे किया हुआ है, तो मैं इसमें भी पानी वगैरह कुछ नहीं डालूंगी। और ये जो कटिंग अभी मैंने लगाया है ये आपके सामने है। और ये जो कटिंग है एक से डेढ़ महीने की कटिंग है मेरी। इसको मैं अभी आपको निकाल कर दिखा देती हूँ कि इसमें देखिए कितने अच्छे से इसके रूट्स जो है निकल आए हैं, बन गए हैं। और उसी में अब आपको दिख भी रहा होगा साइड में एक छोटी सी मैंने क्रोटॉन का जो बेबी प्लांट है वो भी लगा के रखा हुआ है। तो देखिए इसमें कितने अच्छे से रूट डेवलप हुई है। बहुत आसानी से ये रूट्स जो है निकल आते हैं अगर आप कटिंग से भी लगाते हैं तो। और अगला हमारा है एंजॉय पोथोस। इसके भी आप छोटी सी छोटी कटिंग लेते हैं, एक नोट एरिया भी लेकर अगर आप इसको मिट्टी में लगा देते हैं तो बहुत ही आसानी से इसका भी प्लांट बन जाता है। तो मैंने तो इसके बहुत सारे प्लांट बना लिए हैं। छोटे छोटे आइसक्रीम का जो कंटेनर होता है उसमें भी मैंने लगा के रखा हुआ है और बहुत सारे ग्लास में रखा है, ग्रो बैग में बहुत सारे प्लांट्स इसके इजी बन जाते हैं। तो आपको बस इसका नोड एरिया लेना है कट करके और इसको लगा देना है। या तो फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं, एक बड़ा सा टब लेकर उसमें बहुत सारी कटिंग लगा लीजिए और छोटे छोटे जब बेबी प्लांट्स तैयार हो जाए फिर उसको आप सेपरेट भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप प्लांट्स लगा सकते हैं। और ये जो है मेरा देखिए छोटा सा कट मैंने जैसा कि आपको बताया था आइसक्रीम का जो कंटेनर है उसी में मैंने लगाया हुआ है और बहुत अच्छे से ये लग भी गया है। तो इस तरीके से आप किसी भी तरीके के छोटे-छोटे कंटेनर में छोटी सी कटिंग आप आसानी से लगा सकते हैं। बहुत अच्छा ये इसका जो पौधा है ग्रो हो गया है। और अगला हमारा प्लांट है कोलियस का। कोलियस का प्लांट आप कट करके भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं तो छोट पिंचिंग करके निकालती रहती हूँ बुशी करने के लिए। जैसे कि कोलियस को बुशी करना तो आप छोटा सा जो सामने का पोर्शन रहता है पिंच करके चार पत्ते भी निकाल कर, जैसा कि आप देख रहे हैं मेरी हाथों में है, उसको अगर आप उसको ये देखिए इसमें मैंने छोटा-छोटा जो है पिंचिंग कर करके ही लगाया हुआ है। तो ये सारे जो प्लांट्स हैं निकल गए हैं। इतना सा भी अगर आप ले लेते हैं कोलियस का कोई भी प्लांट तो वो आसानी से लग जाता है। वैसे भी कोलियस जो है परमानेंट प्लांट होता है, लेकिन चार से पाँच साल के बाद ही, चार पाँच साल नहीं सॉरी दो तीन साल के बाद ही ये जो इसका स्टेम है मोटा होना शुरू हो जाता है और जो है ख़राब होना चालू हो जाता है। इसलिए आप बीच-बीच में इसको नए-नए प्लांट बनाते रहिए। और अगला हमारा प्लांट है सिंगोनियम का। सिंगोनियम की भी बहुत सारी वैरायटी आती है और ये मेरे पास सिंगोनियम का पिंक वाला है, तो इसी से आज मैं आपको कटिंग करके दिखाऊंगी। और ये सिंगोनियम का ग्रीन वाला है, दोनों वैरायटी है मेरे पास। बेबी प्लांट्स की छोटी-छोटी जो छोटे सिंगोनियम आते हैं वो भी है। तो आज मैं पिंक जो सिंगोनियम है उसको कट करके लगाऊंगी। ये देखिए उसका नोट एरिया आपको दिख रहा है। तो यहाँ से हम कट करेंगे और इसको अलग से सेपरेट कर लेंगे। ये देखिए इसको हम नॉर्मली garden सॉइल में ही लगाएंगे।
ये देखिए, ऐसे आपको छोटे से कट्स से भी आप बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं अपने garden में, क्योंकि रेनी सीज़न का इंतज़ार करते रह जाएँगे और जब तक रेनी सीज़न आएगा तो आपके जो भी प्लांट आप बना रहे हैं वो मेच्योर हो जाएगी तब तक। और अगला हमारा प्लांट है पर्पल हार्ट का, ये देखिए, इसकी भी अगर आप छोटी सी कटिंग लेकर लगा लेते हैं तो ये भी बहुत आसानी से ग्रो होने वाला पौधा है और बहुत ही खूबसूरत लगता है पर्पल हार्ट का। छोटी सी कटिंग हम इसका ले लेते हैं और इसको भी हम मिट्टी में दबा देंगे। बहुत ईज़िली ग्रो होने वाले हैं। इस टाइम पे अगर आप कोई भी कटिंग लगाते हैं, कोई भी कटिंग लगाते हैं तो बहुत ही आसानी से वो जो है प्लांट हमारा तैयार हो जाता है। हंड्रेड परसेंट चांसेस रहते हैं कि हम जो भी कटिंग लगाएंगे अभी इस, इस सीज़न में तो हमारी कटिंग सक्सेस हो जाती है। तो इस तरीके से आप छोटे से छोटे कट को आप ये कर सकते हैं। और इसमें आप देखेंगे कि मैंने एक छोटा सा कटिंग लगा के रखा हुआ था और उसको भी मैंने लगाया हुआ है। इसमें भी छोटे-छोटे जो डंप केन का प्लांट था उसको मैं कटिंग करके इसमें लगा दी थी। देखिए बहुत सारे इसमें निकल आए हैं। तो मैं ऐसी छोटी-छोटी कट्स कहीं पर भी कटिंग करती हूँ तो उसको मैं गमलों में डाल देती हूँ और ऐसे ही मेरे बहुत सारे प्लांट्स बनते रहते हैं। और अगला हमारा प्लांट है कॉर्डीलाइन का। कॉर्डीलाइन की भी बहुत सारी वैरायटियाँ आती हैं और इस वाली कॉर्डीलाइन को मैं कट करूँगी। कट करने से क्या होता है, नीचे से भी नए नए नोट्स जो है निकलते हैं, नए पत्ते निकलते हैं और अच्छे से हमारे प्लांट की ग्रोथ होती है, बुशी भी हो जाते हैं। तो ये हमने कॉर्डीलाइन का कटिंग हमने ले लिया है और इसको हमने मिट्टी में ऐसे ही सिंपल हमको लगा देना है। अगर आपके पास रू रूटिंग हार्मोन है तो आप उससे भी डिप करके लगा सकते हैं या फिर एलोवेरा जेल से करके भी लगा सकते हैं। मैं सिंपल ऐसे ही कटिंग कट करके लगा देती हूँ। तो जैसा मैं करती हूँ बस मैं वही आप लोगों को दिखा रही हूँ। और ये देखिए मेरी कॉर्डीलाइन की कुछ कटिंग है जो मैंने लगाई थी और अभी कितनी बड़ी हो गई है। बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी सी कटिंग मैंने कॉर्डीलाइन की और लगा के रखी हुई है। और अगला हमारा प्लांट है एग्लोनिमा का। एग्लोनिमा का जो प्लांट है, आप कोई भी एग्लोनिमा ले लीजिए, कटिंग से ग्रो हो जाती है। लेकिन सबसे अच्छा है कि अगर आप कटिंग नहीं कर रहे हैं तो उसको पॉट से निकाल कर उसको जो है डिवाइड कर लीजिए और डिवाइड करके आप जो बेबी प्लांट्स उसके नीचे निकले हुए रहते हैं उनको आप सेपरेट कर लीजिए। तो वो आपके प्लांट को बहुत सारे प्लांट जो हैं, देखिए आप नीचे जो देख रहे हैं नए नए बेबी प्लांट्स हैं।
लेकिन मैंने बीच में अभी कटिंग करके बहुत सारे प्लांट जो है एग्लोनिमा के लगा के रखे हुए हैं और उसी में से मैं एक प्लांट आपको दिखा देती हूँ कि उसके रूट्स जो है बन गए हैं। ये देखिए, ये बहुत सारे प्लांट मैंने ऐसे ही कटिंग कर कर के लगा के रखे हुए हैं और ये मेरा जो है एग्लोनिमा रेड का है, ये पूरा जो है बन के तैयार हो गया है। एग्लोनिमा की कोई भी वैरायटी हो, आप उनको ऐसे ही कटिंग से भी लगा सकते हैं, पानी में भी ग्रो कर सकते हैं, पानी में भी ये सक्सेस हो जाता है। और अगर ये आप देख रहे हैं कलेथिया है, कलेथिया को आप कटिंग से नहीं लगा सकते हैं। कलेथिया को आप क्या कर सकते हैं, डिवाइड करके ही लगा सकते हैं, डिवाइड करके। अगर आपको उसको नए प्लांट्स उसके बनाने हैं, बेबी प्लांट्स उसके जो नीचे से निकले हुए रहते हैं, जैसा कि मैंने इस पॉट में लगा के रखा हुआ है और इसमें भी नए बेबी प्लांट्स और निकल रहे हैं। इसको मैंने जब कलेथिया का जो पॉट जो मेरा भर गया था उसको डिवाइड की थी, तो मैं कुछ एक दो प्लांट को अलग अलग करके लगाई थी। इसमें का देखिए, इसमें नए नए बेबी प्लांट्स और निकल रहे हैं। तो ऐसे ही आप कलेथिया के प्लांट्स को डिवाइड करके लगा सकते हैं और और भी प्लांट आप बना सकते हैं कलेथिया के। कलेथिया की भी बहुत सारी वैरायटी होती है, बहुत सारी सुंदर सुंदर पत्तों वाली। और अगला हमारा जो प्लांट है ये है कलेथिया के बाद हमारा डेफेनबेकिया। डेफेनबेकिया में भी बहुत सारे प्लांट्स बहुत सारी वेरिगेंट में आते हैं, बहुत सारी वैरायटी में आते हैं। जैसा कि ये मेरा आप देख रहे हैं डेफेनबेकिया का बहुत ही लेगी हो गया है, इसका स्टेम भी बहुत ही हार्ड हो गया है, मतलब झुक सा गया है। तो इसको मैं जैसे कि आपको दिखा रही हूँ, आप पार्टीशन करके दो दो इंच करके काट सकते हैं, लेकिन ये मोटा वाला भी मेरे से कटेगा नहीं, तो मैं आपको जो पतली वाली जो बीच में दिख रही है उसको काट कर दिखाऊंगी। ये वाला देखिए, उसको मैं कट कर ली हूँ। अब इसको आप क्या कर सकते हैं, छोटा छोटा पीस दो दो इंच का काट करके आप इसको लगा सकते हैं। और उसके जो टिप का एरिया है उसको भी, उसके नीचे की जो दो तीन पत्तियाँ होती हैं उसको आप हटा लीजिए और मिट्टी में आप इसको इस तरीके से दबा दीजिए। इस तरीके से आपका ये एक प्लांट हो जाएगा। और जो हमने ये कट करके रखा हुआ है इसको भी हम इसी में लगा देंगे, लेकिन आपको ये ध्यान रखना होगा कि इसके जो नीचे वाला हिस्सा है वो नीचे ही जाए। इस तरीके से आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। कोई भी डेफेनबेकिया हो आप इसी तरीके से लगा सकते हैं। और ये मेरा है डेफेनबेकिया के दूसरी वैरायटी है, इसको मैंने कटिंग से लगाया हुआ था और देखिए कैसे अभी इसमें नए नए लीव्स जो है बेबी पप्स दिख रहे हैं, निकल रहे हैं।
बहुत ही आसानी से लग जाते हैं हमारे प्लांट। और ये है सिंगोनियम की एक और वैरायटी। इसकी भी मैंने बहुत सारे प्लांट्स बना लिए हैं और कुछ को तो मैं गिफ्ट भी कर देती हूँ। बहुत सारे जो मेरे यहाँ मेहमान आते हैं, जो देखते हैं तो उनको भी लगता है कि हाँ मुझे प्लांट ये वाला मिलेगा क्या, तो मैं दे देती हूँ, उनको गिफ्ट कर देती हूँ। क्योंकि सामने ही मेरा प्लांट जो है रखा रहता है ग्रो बैग में, जैसे मैं लगा के रखी रहती हूँ तो मैं दे देती हूँ उनको। तो मुझे भी अच्छा लगता है अगर मैं उनको गिफ्ट कर देती हूँ। तो ऐसी इस तरीके से मैं छोटा छोटा प्लांट बना बना कर रखी रहती हूँ। और ये वाला जो है आप इसको नोट एरिए से कट करके छोटा सा छोटा अगर आपको उसमें नोट एरिया दिखता है उसको बस अगर आप मिट्टी में दबा देते हो तो उससे एक नए प्लांट और तैयार हो जाते हैं, बेबी प्लांट्स निकल ही आते हैं उसमें। बहुत ही इजी ग्रो प्लांट है ये सारे और मेंटेन करने में भी कोई दिक्कत नहीं है। ये बहुत ही अच्छे से और हार्डी प्लांट होते हैं। और ये देखिए मेरी कटिंग यहाँ पर भी लगी हुई है एक और ग्रो हो गई है और साथ में कोलियस का भी प्लांट लगा हुआ है उसी में। तो इस तरीके से दोस्तों आप किसी भी प्रकार की कटिंग हो इस सीज़न में आप लगाइए और अच्छे से अपने garden को प्लांट से भर दीजिए। और अगला हमारा प्लांट है बटरफ्लाई का। बटरफ्लाई को आप कटिंग से तो नहीं लगा सकते हैं उस, क्योंकि उसको आपको सेपरेट करके ही लगाना होगा कि उसके नीचे छोटे-छोटे से कंद होते हैं। तो अगर आप छोटा सा उसका हिस्सा निकाल लेते हैं और मिट्टी में दबा देंगे तो वहाँ से नए नए रूट्स जो हैं, नए प्लांट्स और बेबी प्लांट निकलना चालू हो जाएगा। जैसा कि मैंने एक छोटा सा हिस्सा निकाल के इसमें लगा दिया था एक पॉट में सेपरेट। देखिए यहाँ से भी छोटे से बेबी प्लांट जो है निकल रहे हैं। और ये वाला प्लांट भी मेरा कटिंग कटिंग बोलती हूँ सॉरी, ये वाला प्लांट भी मैंने सेपरेट करके ही लगाया था। तो बटरफ्लाई का भी प्लांट मैंने ऐसे ही सेपरेट करके लगाया है। और अगर ये प्लांट भी अगर आपके पास है तो छोटी सी कटिंग भी इसको अगर आप छोटा सा कट करके इसको नीचे लगा देंगे तो इसकी भी जो ग्रोथ है बहुत अच्छी हो जाती है। इसको मैंने जिस तरीके से आप ये देख रहे हैं इतना ही छोटा सा कटिंग मैंने लिया हुआ था, कहीं मैं देखी थी तो उसको मैं तोड़ कर ले आई थी, तो उसको मैंने लगा दिया था। तो अभी इसकी ग्रोथ हो गई है तो इसको मैं यहीं इसी पॉट में लगा देती हूँ। और स्पाइडर प्लांट को भी आप लगा सकते हैं डिवाइड करके, या तो फिर रनर से। इसमें भी रनर जो है देखिए निकल आ रहे हैं, तो आप रनर से सेपरेट कर सकते हैं या फिर पॉट से सीधा प्लांट को डिवाइड करके लगा सकते हैं। लेकिन बेस्ट है कि अगर रनर में आपके बेबी प्लांट्स निकल रहे हैं तो वहाँ से आप अपने प्लांट को डिवाइड कर सकते हैं, नए प्लांट बना सकते हैं। और अगला हमारा प्लांट है रबड़ प्लांट। ये जो आप देख रहे हैं मेरा रबड़ प्लांट मैंने कट करके लगाया हुआ है और इसकी ग्रोथ हो रही है, लग चुकी है, लेकिन मैं इसको निकालूंगी नहीं, इसको बिल्कुल नहीं छेड़ूंगी। मैं आपको दिखाती हूँ जो रबड़ प्लांट ये वाला है मेरा, जो मैंने कट किया था।
और देखिए कहाँ से मैंने इसको कटिंग करके लगाया हुआ था। और कितने अच्छे से जो प्लांट है, रबड़ प्लांट, वो बुसी हो जाते हैं। अगर कटिंग कर देते हैं तो दो पार्ट में जो है हमारा प्लांट निकलना चालू कर देता है। और ये जो आप देख रहे हैं छोटी छोटी सी कटिंग है पोर्टुलुका की और अच्छी इसकी जो कलर है बहुत ही ब्राइट, बहुत ही सुंदर सी क्रीम कलर की है। तो पोर्टुलुका को भी आप मोस रोज जिसको बोलते हैं, आप छोटी सी छोटी कटिंग अगर आप अभी सेपरेट कर लेते हैं तो आपको नेक्स्ट सीज़न के लिए बिल्कुल सोचने की ज़रूरत नहीं रहेगी। इसमें भी ढेरों कलर आते हैं, आप इसको कटिंग से, छोटी छोटी कटिंग से या उसकी जो बीज बनते हैं उससे भी आप ग्रो कर सकते हैं। अगला हमारा है फिलोडेंड्रॉन। फिलोडेंड्रॉन में भी बहुत सारी वैरायटियाँ आती है और इसकी भी जो कटिंग है आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। एक छोटी सी कटिंग अगर आप ले लेते हैं फिलोडेंड्रॉन की, क्योंकि उसमें भी रूट्स रहते हैं। छोटा सा भी अगर आपको नोट एरिया दिखता है तो आप उसको कट करके लगा सकते हैं, नहीं दिखता है तो भी लग जाता है। और इसमें जो है फिलोडेंड्रॉन की दो टाइप की वैरायटी लगी हुई है, ये देखिए, ये भी मैंने कटिंग से ग्रो किया हुआ है और बहुत ही अच्छा इसमें जो ग्रोथ है आपको दिख रहा होगा। फिलोडेंड्रॉन बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, हार्डी प्लांट है और इसको ऐसे ही हम, ये जो पॉट है हमारा खाली है उसमें हम इसको लगा देते हैं। अगला हमारा जो प्लांट है स्वीट पोटैटो का, ये देखिए, ये जो हमारा प्लांट है स्वीट पोटैटो का है। इसमें भी दो कलर या तीन कलर आते हैं, मेरे पास सिंग, सिंगल अभी यही कलर है। तो इसको मैंने कट करके बहुत सारे प्लांट बनाए हुए हैं और इसको मैंने अभी मॉस्टिक स्टिक का जो सहारा दिया हुआ है थोड़ा सा उसको, कि बहुत ही नीचे फैलने लगता है और मेरे यहाँ ग्राउंड फ्लोर उतना नहीं है तो नीचे ग्राउंड कहाँ से मिट्टी में रखने से, नीचे मिट्टी रखने से अच्छा वो फैलता है नीचे, लेकिन मेरे पास ग्रो बैग में लगा हुआ है। तो इसको मैं यहाँ एक आप देख रहे हैं जो ग्रो बैग उसमें ऑलरेडी एक स्वीट पोटैटो का लगा हुआ है, लेकिन उसी में भी ये वाला कटिंग जो है मैं इसमें लगा दूँगी और ये आसानी से लग जाएगा। अगला जो है स्नेक प्लांट। अगर स्नेक प्लांट आपके पास वेरिगेंट में है और सिंपल में है तो आप इसको जो लंबे स्नेक प्लांट होते हैं उसको आप लीफ से भी प्रोपोगेट कर सकते हैं, इसको भी आप प्रोपोगेट कर सकते हैं लीफ से। लेकिन ज़्यादा अच्छा होगा कि इसमें जो छोटे-छोटे बेबी प्लांट्स निकले रहते हैं आप उसको डिवाइड करके लगा लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। जैसा कि ये आप मेरा स्नेक प्लांट देख रहे हैं, इसको मैंने पानी में रखा हुआ था, इसकी रूट जो है पूरी निकल आई है, तो इसको हम मिट्टी में लगा देंगे। और कुछ जो स्नेक प्लांट होते हैं पतले से लंबे, जो लंबी स्ट्रिप में जो स्नेक प्लांट होते हैं उसको आप पत्ती से प्रपोगेट कर सकते हैं, वो आसानी से प्रपोगेट हो जाता है।
इस तरीके से आप उसको मिट्टी में दबा दीजिए या पानी में ग्रो करिए। ये स्नेक प्लांट जो है पानी और मिट्टी दोनों में ग्रो हो जाता है। सिंगल लीफ से भी ये ग्रो हो जाता है। और ये जो मेरे प्लांट है, स्नेक प्लांट वेरीगेंट प्लांट है, जैसा कि आप देख रहे हैं साइड से बेबी प्लांट निकल रहे हैं। तो अगर आप बेबी प्लांट्स को सेपरेट कर सकते हैं।
को सेपरेट।
इस तरीके से स्नेक प्लांट को आप बहुत सारे प्लांट में डिवाइड कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ भी आपको दिख रहा है और इसमें भी नए बेबी प्लांट्स निकल रहे हैं, तो इसको हम अलग कर सकते हैं। इस तरीके से आप जो है स्नेक प्लांट को अलग कर सकते हैं। और ये हमारा जो प्लांट है ये है वांडरिंग जियो का, ये भी वेरीगेंट प्लांट है, इसको भी आप कटिंग से लगा सकते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। और आप लोगों की कोई भी प्रॉब्लम हो कटिंग से, अगर आप लोगों की कटिंग नहीं लगती है या ख़राब हो जाती है, जो भी कुछ भी अगर आप लोगों को पूछना हो तो बिल्कुल आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और ये देखिए मेरा कैलेथिया की जो है वैरायटी, बहुत सारी वैरायटियाँ हैं, इसको हम सिर्फ जो है डिवाइड करके ही लगा सकते हैं। जो भी प्लांट है जो कटिंग से नहीं बनते हैं तो आप उसको डिवाइड करके लगाइए और अच्छे से अपने प्लांट की जो है केयर करिए। तो प्लीज़ आप लोग मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद मेरा वीडियो देखने के लिए।